Hi guys, welcome to my YouTube channel G K Infotuber. Guys, हम पढ़ रहे थे इंग्लिश लिटरेचर के पीरियड्स और हमने उनमें पढ़ लिया था विक्टोरियन एज तक और आज हम पढ़ेंगे मॉडर्न पीरियड। तो मॉडर्न पीरियड में, मॉडर्न पीरियड को एक्चुअल में हम दो पार्ट में बांट सकते हैं, एक अर्ली मॉडर्न में बांट सकते हैं और आफ्टर वाला है जो बाद में है वो उसको हम पोस्ट मॉडर्न के नाम से जान सकते हैं। तो मॉडर्न पीरियड के अंदर क्या हुआ था कि जो हमारे महारानी जो क्वीन विक्टोरिया थी वो अठारह सौ सैंतीस से लेकर के 1901 तक राजगद्दी पर थी, तो तब तक विक्टोरियन एज चल रही थी। और विक्टोरियन एज के अंदर क्या था, मोरालिटी के ऊपर काम किया जा रहा था। बहुत अच्छे अच्छे राइटर्स, पोइट्स वगैरह उभर के आए इस टाइम पीरियड में, नॉवलिस्ट वगैरह उभर के आए, तो उन्होंने बहुत अच्छा काम किया। सोशल चेंज काफ़ी आया था, फैक्ट्री एक्ट है उसको ख़त्म कर दिया था, चाइल्ड लेबर को ख़त्म कर दिया गया था, चिमनी स्वीप को ख़त्म कर दिया गया था। मतलब काफ़ी सारी चीज़ें हैं इतनी अच्छी हो गई थी। वुमेन है उनकी सिचुएशन है उसके अंदर काफ़ी सुधार हुआ था, फेबियन सोसाइटी की स्थापना हो गई थी, तो मतलब काफ़ी अच्छा काम किया जा रहा था और लोगों की सोच के ऊपर मतलब खुली सोच के साथ वो अपना काम कर रहे थे और लिख रहे थे। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, जैसे ही क्वीन जो विक्टोरिया है उनकी डेथ हो गई, तो उसके बाद में जो एडवर्ड सेवन्थ नंबर के जो राजा है एडवर्ड, वो आए 1901 में और 1901 से लेकर के वो 1910 तक गद्दी पर रहे। तो इस काल को हम बोल सकते हैं एडवर्डियन ईरा, क्योंकि किंग जो एडवर्ड हैं उन्हीं के नाम पे इस एज का नाम पड़ा है एडवर्डियन ईरा। और एडवर्डियन ईरा के टाइम में क्या हुआ कि काफ़ी सारे जो राइटर्स हैं वो हमारे कुछ जो पिछली एज के अंदर थे, विक्टोरियन एज के अंदर, वो भी आए। जैसे थॉमस हार्डी है, उनको ट्रांजिशनल ऑथर के नाम से हम जान सकते हैं, क्योंकि वो हमारे विक्टोरियन एज के अंदर भी लिख रहे थे और इस एज मॉडर्न एज के अंदर भी आ गए। जैसे रूडियार्ड किपलिंग है, उन्होंने जंगल बुक वगैरह उसमें भी लिखा, क्योंकि चिल्ड्रन लिटरेचर आ चुका था। जी बी शो है, डब्ल्यू बी यीट्स है, जे एम शिंज है, जोसेफ कॉनराड है, हेनरी जेम्स है, ये सब लोग हैं वो हमारे 1901 से लेकर 1910 तक लिखने वालों में आते हैं। तो इनमें से कुछ ऑथर हैं, दो तीन हैं जो ट्रांजिशनल ऑथर के नाम से जाने जाते हैं, जो हमारे विक्टोरियन एज के अंदर भी लिख रहे थे और मॉडर्न के अंदर भी लिख रहे हैं। उसके बाद क्या हुआ, धीरे धीरे है वो किंग जो एडवर्ड है उनका साम्राज्य खत्म होया और किंग जॉर्ज है वो पंचम है वो गद्दी के ऊपर आ बैठे। तो 1910 से लेकर के और 1914 तक है वो जॉर्जियन पीरियड के नाम से जाना जाता है। और इस टाइम में एक मोमेंट चल रहा था, क्योंकि इस एज के अंदर एनार्की बहुत ज़्यादा फैल गई थी, लोगों के विश्वास है वो एक दूसरे के ऊपर ख़त्म हो गए थे और मतलब खुले दिल से जो चीज़ें लिखनी थी वो लगभग इस चीज़ इस टाइम पीरियड में है वो ख़त्म हो गई, क्योंकि इस टाइम में है अशांति फैल गई थी। First world war, second world war, दो दो युद्ध हुए हैं इस टाइम में, तो हिस्सा है वो बहुत सी आम बात बन गई थी। और क्लोन कॉलोनिज्म है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और जर्मनी और इंग्लैंड है वो आपस में बहुत ज़्यादा भिड़ने लगे थे, मतलब आपस में प्रतिद्वंदी हो गए थे, जिसकी वजह से उन्होंने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को भी जन्म दिया था।
1914 से 1918 फेबियन सोसाइटी की जो स्थापना हुई उसका भी प्रभाव धीरे धीरे कम हो गया, जो हिंसा को कम करने के लिए जीबी शॉ जिसके मेंबर थे। महिलाओं के वोट का अधिकार है उसके लिए भी मूवमेंट है वो तेज हो गया था। उसके बाद में गिल्ड सोसाइटी सोशलिस्ट लीग है उसकी स्थापना भी की गई थी 1915 के अंदर। तो उसके एम्बेसडर या मेंबर जिसको आप बोल सकते हैं वो बर्ट्रेंड रसल थे। तो उन्होंने पूंजीवाद से समाजवाद को धीरे धीरे क्या किया, बदलाव का पक्ष ले लिया। तो ये सब चीज़ें इस एज के अंदर हमें देखने को मिली। तो 1910 से 1936 की पूरे की एज को वैसे तो Georgian age के नाम से जाना जाता है, लेकिन मेनली जो टाइम पीरियड है वो 1910 से 1914 का ही रहा है, किंग जॉर्ज फिफ्थ का। उसके बाद में मॉडर्न पीरियड आ जाता है, मतलब पोस्ट मॉडर्न आ जाता है, क्योंकि वर्ल्ड वॉर सेकेंड भी आ जाता है और फर्स्ट भी, दोनों। तो इन लोगों ने जो चीज़ें युद्ध के अंदर देखी उन्हीं चीज़ों को अपने लिटरेचर के अंदर लिखने का काम किया। तो इस टाइम पीरियड के अंदर क्या हुआ, मशीनरी के ऊपर काम किया गया, साइंस के ऊपर काम किया गया, लोगों ने अपने एक्सपेरिमेंट अपनाए, लोगों ने आइडियलिज्म को छोड़ करके और अपना मतलब इंडिविजुअल इंडिविजुअल अपना लिखना स्टार्ट कर दिया, मतलब सोसाइटी की कोई वैल्यू नहीं समझी लोगों ने। तो इसमें कई टाइप के राइटर आपके सामने आएंगे। इंडियन राइटर भी धीरे धीरे उभरने लगे थे और आयरलैंड से भी लोग आए, स्कॉटलैंड से भी लोग लिखने के लिए आए और अमेरिका से भी लोग लिखने के लिए आए। तो काफ़ी मिक्स सा लिटरेचर इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। इसमें से मैं मेजर मेजर के नाम आपको बताऊंगी क्योंकि बहुत ज़्यादा है मॉडर्न लिटरेचर के अंदर, इतना बताना मुश्किल है एक छोटी सी वीडियो के अंदर, और अगर मैंने सारा बताया तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और बहुत ज़्यादा खिचड़ी पक जाएगी। इसलिए इसमें मैंने थॉमस हार्डी का जैसे आपको बताया कि टेस लिखा था उन्होंने, Tess of the d'Urbervilles, Jude the Obscure. उसके बाद में हेनरी जेम्स आए हैं। हेनरी जेम्स ने क्या किया था, वो एक साइंस के ऊपर लिखने वाले हेनरी जेम्स है, उन्होंने लिखा the wings of the dove, the ambassadors, the golden bough, ये सारी चीज़ें हैं वो उन्होंने लिखी। उसके बाद जोसेफ कॉनरेड आए, उन्होंने लॉर्ड जिम नाम का लिखा एक वर्क लिखा। हार्ट ऑफ डार्कनेस इनका बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। निगार ऑफ नार्सिस वो भी इनका बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। उसके बाद में रूडयार्ड किपलिंग जो हमारे विक्टोरियन में भी थे, तो किम लिखा, plain tales from the hills, ये दो तीन वर्क इनके भी हैं। किम और जंगल बुक इनका बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वैसे तो इंडियन बॉर्न थे लेकिन वो ब्रिटिश की तरफ से लिखते थे। जीबी शॉ आए, जीबी शॉ ने बहुत अच्छा लिखा। जीबी शॉ का नाम इसमें बहुत ही मतलब अच्छे ढंग से लिया जाता है। Arms and the man, the philanderer, the man and Superman, Pygmalion इनका बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। सेंट जॉन इनका बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है और हार्ट ब्रेक हाउस ये भी बहुत इंपॉर्टेंट इनका वर्क है। उसके बाद आते हैं ऑस्कर वाइल्ड। ऑस्कर वाइल्ड हैं, ये भी एक विदेशी पोइट हैं, नॉवलिस्ट भी रहे हैं, ये ड्रामेटिस्ट भी रहे हैं। तो इन्होंने भी दो तीन वर्क लिखे थे। अब वुमेन ऑफ नो इंपॉर्टेंस जैसे इनका बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है, एन आइडियल हस्बैंड भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है, ये डिटेल में पढ़ने वाला वर्क है। The importance of being importance of being bust है, ये ये भी इन्हीं का ही वर्क है। उसके बाद आते हैं जेम्स सिंह। जेम्स सिंह अपने एक बी ए सेकेंड ईयर के अंदर भी एक लगता है इनका वन एक्ट प्ले लगता है, राइडर्स टू द सी, आपने पढ़ा हो तो। शेडो ऑफ द ग्लेन्स, ये भी इन्हीं का ही वर्क है। उसके बाद आते हैं हमारे W B Yeats. W B Yeats हैं, ये एक आयरिश पोइट माने जाते हैं, नॉवलिस्ट भी हैं, क्रिटिक भी है। इनके बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है the call, the tower, the winding stair and the other poem, the cat and the moon, ये इंपॉर्टेंट वर्क इनके भी माने जाते हैं। उसके बाद आते हैं John Masefield, mid mid summer night इनका वर्क है, बिगनिंग एंड एंडिंग इनका एक वर्क है, कलेक्टेड पोइम्स इनका वर्क है, तो ये भी इनके वर्क माने जाते हैं। फिर मैंने नाम लिया था थोड़ी देर पहले बर्ट्रेंड रसल का, वो भी आते हैं, वो एक फिलोसफर है, फिलोसफी के ऊपर बहुत ज़्यादा लिखते हैं, एनालिसिस ऑफ हार्ट एक इनका वर्क आता है। उसके बाद आते हैं जेम्स जॉयस। वैसे तो विलियम जेम्स के नाम से एक राइटर हुए हैं, उन्होंने स्टीम ऑफ कॉन्शियसनेस को अपनाया था, स्पेशली इस एज के अंदर वही चीज़ देखने को मिलती है। और एक्चुअल में होता क्या है स्टीम ऑफ कॉन्शियसनेस, जब हम कहीं भी घूम रहे हैं और हमारे दिमाग में कुछ भी विचार चल रहा है किसी भी चीज़ के बारे में, और हम उस विचार को बहुत लंबा ले जाते हैं खींचते खींचते और उसी को अपने लिटरेचर के अंदर लिख देते हैं, उसको बोलते हैं स्टीम ऑफ कॉन्शियसनेस। मतलब अपनी कॉन्शियसनेस की स्टीम के अंदर हम चले जाते हैं चले जाते हैं, उसको बहुत गहरा बना देते हैं और उसी को लिटरेचर के अंदर उतार देते हैं। तो विलियम जेम्स नाम के एक राइटर हुए हैं, उन्होंने सबसे पहले इस टर्म का यूज़ किया था। उसके बाद जेम्स जॉयस हैं और वर्जीनिया वुल्फ हैं, इन दोनों ने अपने वर्क के अंदर इसका यूज़ किया काफ़ी। तो जेम्स जॉयस और जो वर्जीनिया वुल्फ है वो एक ही एज के बोर्न हैं। और जैसे जेम्स जॉयस ने लिखा था यूलिसिस, और एक, एक फिंगमैन वेक इनका वर्क है, आर्टिस्ट ऑफ यंग मैन इनका वर्क है। उसके बाद आती है जैसे वर्जीनिया वुल्फ, वर्जीनिया वुल्फ के बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है, ये लेडी राइटर, फेमिनिज्म के ऊपर उन्होंने बहुत लिखा। A room of one's own, a voyage out इनका पहला work, Mrs Dalloway, to the lighthouse, और भी इनके बहुत सारे वर्क हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे वर्क हैं, तो वो आपको डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। वर्जीनिया वुल्फ को बहुत ही अच्छा लिखती थी ये। और डी एच लॉरेंस का नाम हम नहीं भूल सकते इस मॉडर्न पीरियड के अंदर, ये बहुत ही अच्छे नॉवलिस्ट थे और इनको इडिपस कॉम्प्लेक्स के लिए जाना जाता है। इनका एक वर्क बहुत इंपॉर्टेंट सन्स एंड लवर्स, ये हमने पोस्ट ग्रेजुएशन के अंदर भी पढ़ा होगा। The white peacock, the rainbow और women in love, lady Chatterley's lover. Lady Chatterley वाला तो 1928 में आया था, लेकिन इसके ऊपर बैन लग गया था, तो उसके बाद में दोबारा इसको पब्लिश करवाया गया था। उसके बाद आते हैं ई एम फॉरेस्टर, ये भी हमारे इंग्लिश राइटर इंग्लैंड से, अ पैसेज टू इंडिया 1924 के अंदर लिखा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है इनका। एस्पेक्ट ऑफ नोवल, ये भी इन्हीं का ही वर्क है। उसके बाद आते हैं T S Eliot. T S T S Eliot और मॉडर्न राइटर का के अंदर अगर नाम भूल जाएं टी एस इलियट का तो हम इमेजिन नहीं कर सकते ऐसा तो, क्योंकि टी टी एस इलियट का एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्क द वेस्टलैंड, कोई एग्जाम ऐसा नहीं है जिसके अंदर उस वेस्टलैंड से क्वेश्चन ना मिले। एक वेस्टलैंड और एक हमारा कंटरबरी टेल, कैंटरबरी टेल जो चौसर का है उसके अंदर से क्वेश्चन और टी एस इलियट के वेस्टलैंड से क्वेश्चन ना मिले, ऐसा कोई एग्जाम नहीं होगा। पोइट, क्रिटिक, ड्रामेटिस्ट, सारी चीज़ों के अंदर काम करते थे ये। द वेस्टलैंड उन्होंने 1922 के अंदर लिखा, बहुत अच्छे से आपको पढ़ना है इसको। Murder in cathedral, the cocktail party, the family reunion, confidential clerk, काफ़ी सारे इन्होंने वर्क लिखे। उसके बाद में आते हैं W H Auden, the age of एंग्लिशिटी। और the Ox Oxford book of light verse कह सकते हैं हम हम आप इसको the Oxford book of high verse sorry high verse. उसके बाद में आते हैं जॉर्ज ऑरवेल। जॉर्ज ऑरवेल इन्होंने एक पॉलिटिकल स्टाइल लिखा, द एनिमल फॉर्म हो गया इनका 1984 हो गया जो 1949 के अंदर आया था। उसके बाद आते हैं सैमुअल बकेट। सैमुअल बकेट नो तो वेटिंग फॉर गोडोट नाम का एक वर्क लिखा था, बहुत ही अच्छे फ्रेंच ड्रामेटिस्ट थे ये, तो इन्होंने वेटिंग फॉर गोडोट इनका एक ही वर्क है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है ये। उसके बाद आते हैं William William Golding. William Golding है, इनका भी एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है the Lord of the Flies 1954 में लिखा, द स्कॉर्पियन गॉड, एक ये भी इनका बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। उसके बाद आते हैं जॉन्स गल्सवर्दी आते हैं, और भी बहुत सारे मतलब मेजर राइटर हैं रह गए हैं जिनका नाम मुझे अभी ध्यान नहीं है, जो जब मेरे दिमाग में आया तो मैंने वो सब आपको बता दिया। तो बाकी हम डिटेल में धीरे धीरे पढ़ेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट राइटर या उनके वर्क्स हैं वो सारा मैं डिटेल में धीरे धीरे सारा करवा दूंगी आपको। तो आज के लिए इतना ही। तो मॉडर्न में हमने क्या पढ़ा, मॉडर्न को हम दो पार्ट में बांट सकते हैं, एक अर्ली मॉडर्न पीरियड और दूसरा हमारा पोस्ट मॉडर्न। तो एक्चुअल में ये हमारा टाइम पीरियड है वो 1945, 1901 से 1945 का माना जाता है। कहीं कहीं 1950 भी लिख देते हैं, कहीं कहीं 1965 भी लिख देते हैं, लेकिन आपको ऑप्शन एक ही मिलेगा पेपर के अंदर, या उन्नीस सौ उन्नीस सौ एक से 1945, बस आपको 1901 याद रखना है, 1901 से 1945, 50, 65 जो भी मिलता है आपने उसको एक को क्लिक कर देना। अगर फिर भी तीनों दे दिए जाएँ तो पहले 1945 के साथ आपने जाना है। उसके बाद का हमारा फिर पोस्ट मॉडर्न में आ, मतलब आ जाता है जो आज तक चला आ रहा है हमारा, बिल्कुल मॉडर्न जिसको हम कह सकते हैं, मॉडर्न पीरियड कह सकते हैं जिसको। तो इसमें हमारा मेन मैंने बता दिया आपको कि क्वीन जो ये विक्टोरिया है उनके बाद में शासन पीरियड जो हमारे एडवर्ड सेवन्थ का रहा तो उसको एडवर्डियन ईरा बोल सकते हैं। और उस टाइम में जो जो मतलब पोइट ऑथर जो भी आए तो वो मतलब उसी नाम से जाने जाते हैं, एडवर्डियन पोइट्स वगैरह के नाम से जाने जाते हैं। उसके बाद में हमारे किंग जॉर्ज फिफ्थ आए और उनके शासन को हम जॉर्जियन पीरियड के नाम से जाना जाता है। वैसे 1936 तक मान सकते हैं उसको, 1910 से 1936 तक। और first world war, second world war इसमें देखने को मिला। सोशल चेंज है, मतलब एनार्की बहुत ज़्यादा फैल गई थी इन दिनों, लोग मतलब अपने ही ऊपर ध्यान देने लगे सोसाइटी की बजाय, तो ये सब चीज़ें देखने को मिली इस टाइम पीरियड में। तो आज के लिए इतना ही, बाकी अगली वीडियो हमारी एक और रह गया है पार्ट, उसके बाद में हमारी एजेस है वो ख़त्म हो जाएगी और फिर वन बाय वन हम लिटरेचर को स्टार्ट करेंगे, एक एक ऑथर को हम पढ़ेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से। तो आज के लिए इतना ही, बाय।